नमस्कार साथियों, मैं हूँ जितेंद्र कुमार, आप देख रहे हैं Study Safar Tak. नतीजों के बाद की जो अपनी एक राजनीति होती है और जहां जहां पर बीजेपी चुनाव जीती है, भारतीय जनता पार्टी चुनाव जीती है, वहां पर मुख्यमंत्री कौन बनेगा यह एक सवाल बनकर के खड़ा हो चला है, क्योंकि मध्य प्रदेश के भीतर शिवराज सिंह चौहान को दरकिनार कर दिया गया था। क्या अब वो मुख्यमंत्री बनेंगे? राजस्थान प्रदेश के भीतर वसुंधरा राजे सिंधिया दो बार मुख्यमंत्री रह चुकी है, उस प्रदेश की एकमात्र महिला मुख्यमंत्री है, क्या वो मुख्यमंत्री बनेंगे? छत्तीसगढ़ के भीतर कौन होगा? ये तमाम सवाल जो है पत्रकार के भीतर तैर रहे हैं। लेकिन मैं आपसे बात करूंगा राजस्थान प्रदेश की। एक सौ निन्यानवे सीटों पर हुए चुनाव के भीतर स्पष्ट बहुमत जो है भाजपा ने प्राप्त किया है, करीब 116 सीटें उनके खाते में आए। उसके बाद मुख्यमंत्री के लिए दौर शुरू हो गए। वो जयपुर से लेकर के दिल्ली तक अब आवाजाही जारी है और कई नाम सुर्खियों में। उसके भीतर दिया कुमारी आते हैं, वसुंधरा राजे सिंधिया भी हैं, किरोड़ीमल मीणा भी दावेदार हैं और वीरेंद्र शेखावत भी। भारत देश के कानून मंत्री मेघवाल साहब उस लिस्ट में शामिल है। लेकिन एक नाम जो सबसे आगे है वो नाम है BABA Balak Nath। BABA Balak Nath कौन है और क्यों वो इतने तेजी से सुर्खियां बटोर रहे हैं कि वो राजस्थान प्रदेश के सीएम बन सकते हैं? उनके समर्थकों कौन हैं? राजस्थान के योगी कहे जाने वाले BABA Balak Nath। जब वो तेजारा से पर्चा दाखिल करने पहुंचे थे तो वहां पर वो बुलडोजर लेकर के पहुंचे थे। तो आप ये कह सकते हैं कि योगी आदित्यनाथ, जिनका नाम बुलडोजर बाबा हो गया, वो राजस्थान के बुलडोजर बाबा। अब एक दूसरा जो भगवा चेहरा योगी आदित्यनाथ के पर फायर ब्रांड चेहरा, क्या नरेंद्र मोदी बालकनाथ की शायद ताजपोशी करेंगे? यदि करेंगे तो उसके क्या फैक्टर हैं, क्यों करना चाहिए उन्हें? हम जानते हैं कि भारतीय जनता पार्टी twenty four into seven राजनीति करती है। उसके लिए खास तौर पे नरेंद्र मोदी की अपनी रणनीति के भीतर चाहे मुख्यमंत्री हो चाहे मंत्री हो, उनकी जाति, उनका क्षेत्र, उनका प्रभाव राजनीति के भीतर बीजेपी के कितने सहायक है, उनकी सबकी भूमिका है। और वो जो हैं मोदी के लिए कितने लॉयल हैं, ये भी एक प्रतिमान है। बालकनाथ को पहले आप समझिए, राजस्थान प्रदेश के अलवर से वो सांसद रहे।
और अभी उनको उतारा गया था विधानसभा चुनाव में के मैदान में। उसमें तिजारा से उन्होंने 6000 कुछ मतों से जीत हासिल की है। <coughs> लेकिन खास बात यह है उनकी, जो वो जो नाथ परंपरा है भारत देश की, भारत की संस्कृति की, जो नाथ की पीठ है उसके उपाध्यक्ष है अखिल भारतीय स्तर के। और अध्यक्ष कौन है? उत्तर प्रदेश के सीएम मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ। अगर वो गोरखपुर पीठ के योगी आदित्यनाथ मठाधीश हैं और अखिल भारतीय नाथ संप्रदाय जो है इस पूरे पीठ का अध्यक्ष है, तो फिर वो जो है अध्यक्ष योगी आदित्यनाथ हैं और जो BABA Balak Nath हैं वो रोहतक पीठ यानी रोहतक मठ के मठाधीश हैं और अखिल भारतीय नाथ संप्रदाय के वो उपाध्यक्ष है, यानी नाथ संप्रदाय के ऊपर नंबर टू स्थान पे आते हैं। लेकिन ये उनकी एक विशेषता है, ये एक उनकी अपना फैक्टर है कहिए, ये फायर ब्रांड जो भगवाधारी बाबा जो नेता है, जो राजनीति के भीतर है और उसी तरह के सांप्रदायिक भाषा वो अपने राजनीति के भीतर इस्तेमाल तक करते हैं। बुलडोजर बाबा वो भी हो गए। और अलवर के आसपास जो पूरा का पूरा जो गौरक्षा दल और सांप्रदायिक माहौल है उसको गढ़वाने में भी उनकी बहुत बड़ी भूमिका मानी जाती है। तो आप यह भी कह सकते हैं एक ऐसा भगवाधारी हिंदुत्व का फेस है जो फायर ब्रांड कहा जाता है। तो ये भारतीय जनता पार्टी का काबिलियत माने जाता है। लेकिन यहाँ पर उससे बहुत बड़ी एक और काबिलियत वो जो है उनकी जाति, यादव समाज के आते हैं। यानी उत्तर प्रदेश और बिहार के भीतर यादव जो है सोशल जस्टिस के पॉलिटिक्स करते हैं, सामाजिक न्याय की राजनीति करता है और पिछड़ों दलितों की बात करता है। लेकिन उत्तर प्रदेश और बिहार के बाहर आप पहुंचेंगे, चाहे वो हरियाणा जाइए या फिर आप राजस्थान प्रदेश के BABA Balak Nath ये भगवा रथ पर जो सवार भाजपा जैसी सांप्रदायिक राजनीति के जो वाहक बने हुए हैं और अच्छी खासी आबादी है यादव समाज के पूरे देश के भीतर। हम आपको याद दिला दें कि ट्विटर पे कई बार ट्रेंड कर चुका है अहीर रेजिमेंट का, और ये अहीर रेजिमेंट दरअसल जो है दरअसल यादवों के जरिए नहीं ट्रेंड किए गए, इसके पीछे पूरे आरएसएस का हाथ है। बीजेपी ये पूरा ट्रेंड करवाती है ताकि उसे प्रोत्साहित करके और भाजपा के साथ जोड़ लिया जाए। IT cell ने कुछ दिनों पहले एक और ट्रेंड किया था, यादव विद नरेंद्र मोदी, ये नरेंद्र मोदी के साथ यादव, अब बाबा बालकनाथ को लाने के पीछे का जो एक समाज का समीकरण एक अलग है कि वो यादव को यादव को कैसे भाजपा के साथ जोड़ा जाए। और ये हरियाणा प्रदेश, महाराष्ट्र के प्रदेश, मध्य प्रदेश के भीतर भी इस बार जो इस बार चुनाव जो हुए वहां पर यादवों ने दो ही पार्टियों को वोट किया, या तो सपा को वोट किया या फिर बीजेपी को वोट किया। बीजेपी को बहुत वोट मिला, तो बीजेपी के जीतने का जो बहुत बड़ा कारण है उसके भीतर ये भी ओबीसी जो बहुत बड़ा फैक्टर है। तो एक तो यहाँ पर ये कह सकते हैं कि यादव समाज को भाजपा के साथ इंटरेक्ट करना, उसको जोड़ लेना, और ये कहीं ना कहीं नरेंद्र मोदी के अपने जो नेताओं की फहरिस्त है उसमें भूपेश यादव जैसे एक तरह से आप ये भी कह सकते हैं कि जमीन पर नहीं, जो आप ये कह सकते हैं कि रणनीति की जो राजनीति करते हैं उनको भी काउंटर करने का एक फैक्टर मान सकते हैं बाबा बालकनाथ। तो बालकनाथ को इसीलिए भारतीय जनता पार्टी यानी बीजेपी ने ला सकते हैं, उन्हें सीएम बना सकता है या मुख्यमंत्री यानी एक यादव सीएम बनाना। नरेंद्र मोदी जहां ओबीसी फेस है जो पीएम है, और अभी राहुल गांधी ने जिस तरीके से ओबीसी राजनीति को मत दिया था, पॉलिटिक्स को मत दिया और ये कहा, पूछा कि कौन आपके पास ओबीसी है, कोई चेहरा है क्या, तो उसके भीतर ये ओबीसी फेस, वो भी यादव फेस, जैसे उत्तर प्रदेश के भीतर अखिलेश यादव की राजनीति कमजोर पड़ रही है, तो यहाँ के यादवों को भी अपने साथ जोड़ने के लिए अब उत्तर प्रदेश, बिहार के अंदर तो सोशल जस्टिस का पॉलिटिक्स करते हैं क्योंकि उनकी पार्टियां हैं। अगर अखिलेश यादव पार्टी, समाजवादी पार्टी कमजोर पड़ जाती है तो ये यादव जो है भाजपा के तरफ जाए, ये कोशिश भारतीय जनता पार्टी की है। इसीलिए अब ट्रंप कार्ड ये हो सकता है नरेंद्र मोदी का। लेकिन यहीं पर एक बात और कि जो नरेंद्र मोदी खेल करना चाहते हैं कि योगी आदित्यनाथ जिस तरीके से आरएसएस के जरिए ही, और बल्कि ये भी कहे कि बीजेपी के काफी तमाम नेताओं को दरकिनार करके अपने चेहरे को बढ़ा रहे हैं, नेक्स्ट फेज हो रहे हैं भाजपा के, उसको काउंटर करने के लिए एक रणनीति के तौर पर देखा जा रहा है नरेंद्र मोदी को, क्योंकि योगी आदित्यनाथ ठाकुर समाज से आते हैं और ठाकुर समाज की संख्या बेहद कम है, तो ऐसे में एक ओबीसी समाज के फायर ब्रांड एक तरह से भगवादारी को लेकर के मुख्यमंत्री बनाना, जैसे मध्य प्रदेश के भीतर के कभी उमा भारती को बनाया गया था, उमा भारती को हटा करके वहाँ पर फिर बीजेपी की पूरी राजनीति एस्टेब्लिश की जाती है। शिवराज सिंह चौहान तीन बार मुख्यमंत्री बनते हैं, चौथी बार, इस बार पांचवी बार। <coughs> तो उस ओबीसी वोट बैंक में सेंधमारी कर देना, योगी आदित्यनाथ के सामने एक चैलेंज देना। लेकिन यहीं पर एक और पिच फंसती है जो योगी आदित्यनाथ और बाबा बालकनाथ के बीच में जो है बहुत अच्छे रिश्ते हैं, बहुत अच्छे रिश्ते हैं। जैसे योगी आदित्यनाथ जब प्रचार करने उनके गए थे तो बाकायदा जो है उन्होंने एक ऐलान किया था कि आप शपथ लेकर के आइए अयोध्या, हम आपका स्वागत करते हैं। जो नाथ संप्रदाय के पीठ है वो उपाध्यक्ष है वो BABA Balak Nath. तो ऑब्वियसली ऑब्वियसली बात है कि एक संप्रदाय दोनों लोग के बीच बीच में एक संप्रदाय विशेष के होने की नाते विशेष नजदीकियाँ हैं। क्या ये नजदीकियाँ योगी आदित्यनाथ को मजबूत करेगी या फिर नरेंद्र मोदी की अपनी रणनीति के तहत योगी आदित्यनाथ को काउंटर करेगी? उनके सामने एक नया चेहरा खड़ा करने की एक कोशिश हो सकती है। तो दोनों तरफ से डर भी है, पेच भी फंसा हुआ, लेकिन नरेंद्र मोदी जिस तरीके की राजनीति करते हैं उसमें ऑब्वियसली बात है कि योगी आदित्यनाथ के सामने जो है एक ऐसा भगवादारी चेहरा खड़ा करना चाहते हैं जो ओबीसी समाज से आते हैं, जो फायर ब्रांड भी हैं। ये जो पूरी कोशिश है नरेंद्र मोदी की, उस कोशिश के भीतर ना सिर्फ वोट बैंक की राजनीति है, बल्कि ये कहे कि योगी आदित्यनाथ को काउंटर करने की भी, और तो और यहाँ पर इसके अलावा आप ये कह सकते हैं कि वो एक भगवाधारी राजनीति जो है, जो सांप्रदायिक राजनीति है, उसको और ज़्यादा उत्तेजित करने की राजनीति हो सकती है, जो लोकसभा चुनाव में उनको फायदा तक पहुंचा सकती है। तो केवल निगाहें राजस्थान के प्रदेश के अंदर नहीं है, उत्तर प्रदेश के भीतर भी है, हरियाणा महाराष्ट्र के भीतर भी है। और अगला जो मुखर आवाज है इस समय यादवों की, जो खास करके सोशल जस्टिस को लेकर के, उस आवाज को भी कहीं ना कहीं काउंटर करने की एक नई रणनीति हो सकती है। उत्तर प्रदेश और बिहार से वो जो वहां से वो स्टालिन की जो आवाज निकल करके आती है, लालू प्रसाद यादव उसको सुर में सुर मिला देते हैं, तो उस आवाज को भी कहीं काउंटर करना कि ये यादव फेस भगवादारी फेस करना, ये भी एक नई रणनीति हो सकती है। जब उसे मुख्यमंत्री बना दिया जाए तो पूरी तरीके से उसे एस्टेब्लिश माना जाए। ये पूरी रणनीति जो है नरेंद्र मोदी की दिखाई दे रही है और इसीलिए ही बाबा बालकनाथ का नाम सबसे आगे चल रहा है राजस्थान प्रदेश के भीतर, और वो सीएम का चेहरा राजस्थान के अंदर जो हैं वो सीएम बन सकते हैं। देखते हैं आगे होता क्या है। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।